Welcome to our channel papanoofunart. तो आज की जो वीडियो रहेगी वो क्लास nursery के लिए मैथ की वर्कशीट रहेगी। जैसे कि आपको पता है कि nursery की क्लासेस अभी अभी स्टार्ट हो चुकी हैं, सेशन स्टार्ट हो चुका है। तो स्टार्टिंग में बच्चों को आपने कैसे घर पे प्रैक्टिस करवानी है ताकि वो सिलेबस आसानी से कवर कर सके। ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल papanoofunart पर विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चलो स्टार्ट करते हैं। मैच विद सेम नंबर, ठीक है। तो यहाँ पर जो नंबर है उनको सेम नंबर के साथ मैचिंग करनी है ताकि बच्चों को नंबर्स की आइडेंटिफिकेशन अच्छी तरह से हो जाए। तो स्टार्टिंग में हम करेंगे वन, टू को two and three, four and five. Starting हम फाइव नंबर से ही करते हैं। जैसे जैसे बच्चा सीखता है तो नंबर को हम ऐसे बढ़ाते जाएंगे। नेक्स्ट हम करेंगे, जब नंबर्स की आइडेंटिफिकेशन हो जाए तो बच्चों को शेप्स जो हैं उसकी आइडेंटिफिकेशन करवानी है, जैसे सर्कल, रेक्टेंगल, स्क्वायर और ट्रायंगल। ये फोर मेन शेप होती हैं। तो इसके साथ सेम सेम जो है वो हम मैच करवाएंगे। तो आपने ऐसे शेप्स बना लेनी है, कलरफुल बनानी है ताकि बच्चा उसको इंटरेस्ट के साथ कर सके। जैसे कि हम सर्कल को सर्कल्स के साथ मैच करेंगे तो बच्चों को साथ में आपने ऐसे बुलवाना है कि रेड सर्कल, ठीक है। This is rectangle, this is rectangle, next is square and this one is triangle, ठीक है। तो बच्चों को आप जितना कलरफुल बना के देंगे बच्चा उतना इंटरेस्ट के साथ चीज़ों को करता है। नेक्स्ट पार्ट थर्ड में हम करेंगे join the dot and draw and colour the picture, ठीक है। तो यहाँ पर जो डॉट्स है वन टू, इसके साथ क्या होगा कि बच्चों को काउंटिंग भी आसानी से आ जाएगी, ठीक है। काउंटिंग के साथ सीक्वेंस वाइज बच्चों को मैच करवाना है और बाद में उनसे कलर करवाना है। जैसे वन टू थ्री ऐसे आपने ऐसे बच्चों से ड्रॉ करवानी है। देन उसके बाद उनको पूछना है ये कौन सी पिक्चर बनी है, तो उसके बाद उनसे कलर करवाना है। तो यहाँ पर हम ग्रीन और रेड कलर करेंगे। This is the carrot. Next हम करेंगे question number four, circle all the five. कोई भी नंबर ले सकते हैं। बच्चों को आपने नंबर आइडेंटिफिकेशन करवाना है तो बार बार प्रैक्टिस करवानी है। इसमें जो भी नंबर फाइव है सिर्फ उसको ही सर्कल करना है, बाकियों को सर्कल नहीं करना है। तो where is the number five? This this is the number five, five, five. और एक काम और करना है कि जब बच्चे सर्कल कर लाएं तो बच्चों को पूछना है कि इसमें कितने फाइव आए हैं, तो काउंट करवाना है। जैसे वन टू थ्री फोर, तो साइड में उतनी लाइंस उनसे खिंचवा लेनी है, ठीक है। तो ऐसे बच्चों की प्रैक्टिस और भी अच्छे से होती है। नेक्स्ट करेंगे सर्कल द ऑड वन। तो यहाँ पर हमने नंबर फाइव सर्कल किया था, यहाँ पर होगा ऑड वन। जैसे ये लाइन है, इनमें से कोई जो ऑड है उसको सर्कल करेंगे।
जैसे टू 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 सभी टू हैं, तो यहाँ पर four and six are different. तो यहाँ पर three five three three three, तो five is odd. Seven seven one seven seven one is odd. Eight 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 and nine is odd means different. ठीक है, तो ऐसे आपने बच्चों से प्रैक्टिस करवानी है। तो नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है, count and circle the correct number. यहाँ पर जो पिक्चर्स ड्रॉ की हुई हैं उनको काउंट करके सर्कल करना है। तो how many leaves are there? One two three four five. तो and where is the number five? This is the number five. And how many balls? One two three four. Where is the number four? Apples, one two three, three apples. Next is stars, one two, then two stars. ठीक है, तो नेक्स्ट एक्सरसाइज हम करेंगे count and write the number. तो यहाँ पर काउंट करेंगे और नंबर राइट बच्चों से करवाना है। ठीक है, जब उनको नंबर्स के अच्छी तरह से आइडेंटिफिकेशन हो जाए तो आपने उनसे नंबर लिखवाने हैं। जैसे वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पर कितने ट्रीज़ हैं? Five. One two three four mangoes, one two three four five six carrots, one two three four five six seven triangles, one two two heart. तो ये जो एक्सरसाइज है बच्चे बहुत ही इंटरेस्ट के साथ करते हैं और बच्चों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होती है। तो नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर एट में करेंगे read and mark the line. तो यहाँ पर आपने बच्चों से रीड करवाने हैं ये नंबर कितने हैं और उतनी लाइन्स उनसे मार्क करवानी है। जैसे this is the number three, put three lines. ठीक है, तो ऐसे नेक्स्ट है number five, put one two three four five lines. This is number two and this is number six. Very careful, बच्चे बहुत जल्दबाजी करते हैं, बच्चों को आराम से करवाना है। ठीक है, next is number seven, one two three four five six seven and next is number four, one two three four. ठीक है, तो नेक्स्ट जो करेंगे लास्ट एक्सरसाइज रहेगी हमारी मैच विद करेक्ट नंबर। देखो जो मैंने आज एक्सरसाइज करवाई है ना, तो ये nursery में स्टार्टिंग में बच्चों से करवाते हैं। ठीक है, तो आपने प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करवानी है इस इन एक्सरसाइजेस की। तो लास्ट में हम करेंगे मैच करेंगे कितनी डॉट्स हैं उनको नंबर के साथ। वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पर where is the number five? This. One two three four five six, where is the number six? This. One two three four five six seven, where is the number seven?
One two three four five six seven eight and this is the number eight. One two three four, this is the number four. Very important exercise. तो पेरेंट्स, ये थी nursery की मैथ की वर्कशीट। आपने बच्चों से, बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा ये एक्सरसाइज प्रैक्टिस करवानी है घर पे, ताकि उनकी जो नंबर आइडेंटिफिकेशन है वो आसानी से वो कवर कर पाएँ, शेप्स को अच्छी तरह से याद कर लें, उनको पता हो, और उनकी जो राइटिंग, अ, अ, प्रोसेस होगी वो आसानी से वो कवर कर पाएंगे। तो वीडियोस को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching.